पुरानी Pension बहाली की मांग को लेकर संयुक्त मोर्चा के कर्मचारियों ने Bageshwar के ऐतिहासिक सरयू बगड़ में कुली बेगार की तर्ज पर आंदोलन किया। बता दें कि नई Pension के विरोध में कर्मचारी सरयू तट पर एकत्रित हुए और उन्होंने नई Pension की प्रतियों को जल में प्रवाहित कर दिया। साथ ही सरयू का पवित्र जल हाथ में लेकर पुरानी Pension बहाली के लिए आर पार की लड़ाई का संकल्प लिया। दरअसल पुरानी Pension बहाली की मांग को लेकर अब प्रदेश के कर्मचारी किसी भी हद तक जाने को तैयार हो गए हैं। कर्मचारियों ने आने वाले समय में बड़े आंदोलन करने, कामकाज बंद करने और सड़कों पर उतरकर धरना प्रदर्शन करने तक का फैसला लिया है। कर्मचारियों ने सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि खुद का वेतन भत्ता बढ़ाने के लिए सभी नेता नए कानून बनाने में देर नहीं लगाते, लेकिन कर्मचारियों को पूरी जिंदगी काम करने वाले कर्मचारियों को सरकार Pension देने से कतरा रही है।
सोलह सत्रह सालों से इस कुप्रथा को, नई Pension को प्रथा को सरकार चलाती आ रही है और हर व्यक्ति को नई Pension से पीड़ित किया जा रहा है, जिस Pension में किसी भी प्रकार का कर्मचारी का हित नहीं है और कर्मचारी सेवानिवृत्त होने के बाद भी अपने सम्मानित जीवन यापन के लायक भी नहीं रह पाता है। इस कुप्रथा को बंद करने के लिए आज 14 जनवरी 1921 की तर्ज पर आज 13 जनवरी को हमने इस सरयू घाट पर उसी प्रथा के तहत आज हमने इस नए कर्मचारी Pension संख्या प्राण की प्रतियों को प्रवाहित किया है और इससे हम ये संदेश देना चाहते हैं सरकार को कि आपकी इस नई Pension प्रथा, ये जो नई Pension स्कीम जो आप चला रहे हैं, ये हमारे लिए मृत समान है, इसलिए आज हमने इसको प्रवाहित कर दिया है।
इसमें हम 2004 से जो है समस्त कर्मचारियों की Pension बंद की गई थी। आज जो है कुली बेगार की प्रथा के तौर पर जो है आज यहाँ पर 13 जनवरी को जितने भी हमारे प्राण की प्रतियाँ थी, प्राण की प्रतियों को आज प्रवाहित सरयू गंगा में जो है प्रवाहित किया गया है। और जो है आंदोलन आज से जो है इस पावन नगरी से आज इसकी शुरुआत हो चुकी है और आने वाले समय में ये काफ़ी उग्र रूप लेगा और समस्त कर्मचारी इस पुरानी Pension को पाकर रहेंगे।
मोर्चा के कर्मचारियों ने कहा कि सरकार ने नई Pension स्कीम लागू कर 2005 के बाद से सेवारत कर्मचारियों के साथ छल किया है। Pension योजना को बाजार के हवाले कर दिया गया, जिससे 60 साल की उम्र तक सेवा करने के बाद भी कर्मचारियों का भविष्य सुरक्षित नहीं है।
जो है कर्मचारियों की Pension को बंद कर दिया जाता है। कर्मचारी की जो अपेक्षा है वो Pension और ओपीसी और एनपीसी में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, लेकिन कर्मचारी इसकी जो मैं थोड़ी सी गहराई में जाके आपको बताता हूँ कि जो एनपीएस है, एनपीएस के तहत क्या है, जो कर्मचारी को अपना सामान्य जो भविष्य निधि है उसका कहीं पर भी डिपॉजिट करने का मौका नहीं मिला, उसकी निकासी नहीं हो पाती है। उसको जिस समय उसके बच्चे पढ़ रहे होते हैं, उनकी शादियां करनी होती है, उस समय उस पैसे का कोई उपयोग नहीं हो पाता है और उसके जो कंडीशन है वो बहुत बेकार कंडीशन है। अपनी जो बचत है उस बचत को भी कर्मचारी नहीं कर पाता है।
आज प्रदेश के अंदर लगभग लगभग कर्मचारियों की स्थिति सरकार ने इस प्रकार की बना दी है, हर जगह से कर्मचारी का शोषण और पूरे कर्मचारी एकजुट लामबंद होकर पुरानी Pension बहाली पर जो है डट कर सामना करेंगे और इस परिणाम के बारे में सरकार को सोचना पड़ेगा।
कर्मचारियों का कहना है कि उनके साथ सरेआम धोखा हो रहा है और इसके लिए प्रदेश के लाखों कर्मचारी आने वाले समय में सरकार के खिलाफ हर प्रकार से अपने दांव पेच लड़ाने की कोशिश करेंगे। कर्मचारियों का कहना है कि Pension हमारा संवैधानिक अधिकार है और वो उसे हर हाल में लेकर रहेंगे। अब देखना होगा कि कर्मचारियों के हुंकार को देखते हुए प्रशासन क्या कदम उठाता है। Punjab Kesari Tv के लिए Bageshwar से जगदीश उपाध्याय की रिपोर्ट।